हेलो एवरिवन तो आज का क्राफ्ट हम स्टार्ट करते हैं पहले एक पेपर ले लेना है स्क्वाइर कलर पेपर उसको में हाफ फोल्ड करना है उसके बाद rectangle बन गया वापस fold करना है छोटा square बन गया अब हमारे पास पीछे से ये cut कर देना ऐसे अब हमें इदर lines बनानी है ये ध्यान रखना है कि ये corner में touch ना हो जाए ये lines ध्यान से देखके बनानी है लाइक दिस अब हम इसे cut करेंगे ये ध्यान रखना है ये पूरा cut हो जाएगा तो खराब हो जाएगा हमारे ये डिजाइन में अब हमारे ये डिजाइन अब हमारे लास्ट वन अब इसे खोलते हैं इसे ध्यान से खोलना थोड़ा सा भी जादा करोगे तो ये फट जाएगा हमें ऐसा सेम एक और बनाना ये एक डिजाइन बन गया सेम ऐसा अलग कलर के साथ पहले इसे हाफ फूल्ड करना है फिर और हाफ पहले रेक्टेंगल हो गया फिर स्क्वेर चोटा स्क्वेर ओके फिर पीछे के साइट से हमें कट कर देना है पार्ट फिर लाइन्स बनानी है दियान रखना है ये टच ना हो जाए लाइट इस अब हम इसे कट कर लेंगे इस सेल वैसे ही जैसे पहले ने कट किया था झाल झाल इसे हम अब ओपन कर देंगे यह वाले को हम इसके ऊपर स्टिक कर देंगे ऐसे पूरा स्टिक नहीं करेंगे खाली इस साइड की जो पार्ट्स हैं हम उदर स्टिक करेंगे इसे पैविकॉल के साथ साइड साइड में थोड़ी थोड़ी फैविकॉल लगा लेंगे लियान रखना है थोड़ी थोड़ी फैविकॉल लगाने साइड में आफ्टर देट ये वाला जो है डिजाइन उसको इसके ऊपर रखेंगे थोड़ा सा प्रेस प्रेस करेंगे इसे ताकि अच्छे से चिपक जाएं पर ये ऐसा डिजाइन बनेगा ऐसा डिजाइन लाने के लिए कुछ थोड़ा सा हैवी होगा कोई भी छोटी सी चीज वह हम इधर नीचे बॉटम पर लगाएंगे और एक साइड पर हम एक थ्रेड लगाएंगे कि मैं बस छोटा सा एक कि स्टोन टाइप कुछ है तो इसको मैं एक बॉटम पर इसको चिपका दूंगी सेंटर में जो इसका सेंटर है उधर कि मैंने इससे सेलो टेप से चिपकाया है कि जादा बड़ी सेलो टेप मत लगाना नहीं तो वह अच्छे से हैंग नहीं हो पाएगा कि आफ्टर डैट इसके टॉप पे हमें इधर एक थ्रेड लगानी है छोटी से थ्रेड ले ले लेना और इसके टॉप पे सेलो टेप की हेल्प से चिपका देना लाइक दिस अफर फिनिशिंग देस क्राफ्ट सब लोग मुझे फोटो भेजेंगे तिल ट्वैल अकलॉक मेरे पास सब की फोटो आ जाने चाहिए ओके बाई एव्रीवन अक्रेडं झाल